सही तरीके से जाति के जनगणना होगी तो हमें मालूम पड़ जाएगा कि देश में कितने लोग जो हैं पक्के मकानों में रहते हैं, कितने लोग कच्चे मकानों में रहते हैं, कितने लोगों के पास रोजगार है, कितने लोग बेरोजगार हैं। आपके पास हर चीज का डेटा है, आपको ये मालूम है कितनी हमारे पास नदियां हैं, <clears throat> कितने पहाड़ हैं, कितने झरने हैं, कितने गधे हैं, कितने घोड़े हैं, कितने कुत्ते हैं, कितने बिल्ली हैं। आपके पास जब इन सब का डेटा है तो क्यों ना जातियों का डेटा जो है एक्सपोज किया जाए। एलआईसी है और पेट्रोलियम्स हैं और हैंडलूम्स हैं, ये सब भारत सरकार के वो उपक्रम हैं जो हमेशा से भारत सरकार को कमाई करके देते आ रहे हैं। इन सबको जो है प्राइवेट हाथों में दे दिया गया, तो उससे किन का नुकसान हुआ? तिहत्तर परसेंट पैसा उन्हीं लोगों के पास है, जमीनें जो है साठ परसेंट उन्हीं लोगों के पास है, जितने भी बड़े बड़े उपक्रम है सभी उनके पास है। संविधान हमें सबको बराबर बताता है, इंडियन पेनल कोड हम सबको बराबर बताता है, कुदरत भी सबको बराबर बताती है। आज देश के अंदर सबसे ज्यादा राजनीतिक जो सरगर्मी है, राजनीतिक एक्टिविटीज है और राजनीतिक प्रक्रिया है और राजनीतिक मुद्दा है, वो जातिगत जनगणना है, कास्ट बेस्ड सेंसस है। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं दो मिनट के लिए आपको पृष्ठभूमि में इसके लिए जाना चाहूंगा। ये जो देश है, ये देश जाति और वर्ण व्यवस्था के ऊपर चलने वाला देश है। तो क्यों ना सारे समाज को, सारे देश को, सारे जितने भी जाति और वर्ण, इसका विशाल रूप जो है पूरे संसार के सामने आया था। जब देश में मालूम पड़ा कि कितने अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक वर्ग और स्वर्ण जाति के लोग इस देश में रहते हैं। लेकिन उसके बाद केवल दो हज़ार ग्यारह में जो जातिगत जनगणना ये हुई थी, जिसमें लगभग लगभग सात हजार जो है टाउन्स में यह हुआ था और छह लाख गांवों में इसकी जनगणना हुई थी और लगभग लगभग इसमें दस लाख जो है टीचर्स की व्यवस्था की गई थी। लेकिन उसको इन्होंने इन्होंने जो सरकार है डिस्क्लोज नहीं किया। चाहे सत्ता में कोई सी भी बैठी सरकार है, कभी भी <clears throat> कोई सी भी सरकार ये नहीं चाहती कि सच्चाई खुले, भेद खुले। क्यों? क्योंकि जो सही तरीके से जाति के जनगणना होगी तो हमें मालूम पड़ जाएगा कि देश में कितने लोग जो हैं पक्के मकानों में रहते हैं, कितने लोग कच्चे मकानों में रहते हैं, कितने लोगों के पास रोजगार है, कितने लोग बेरोजगार हैं, और क्या जो लिंग का अनुपात है, पुरुष कितने हैं, महिलाएं कितने हैं, और किन जातियों के पास <clears throat> किन जातियों के पास देश का पैसा निहित है, किन जातियों के पास देश का सारा सिस्टम उनके हाथ में है। <clears throat> वो जातियां का पर्दा ना हट जाए, इसीलिए सरकारें इनको टालती आ रही हैं। लेकिन अभी <coughs> दो हज़ार इक्कीस के अंदर जनगणना होनी थी, क्योंकि देश के अंदर कोविड काल था, तो ये अब तीन साल के लिए और मुलतवी होकर दो हज़ार चौबीस में ड्यू है और ये डिजिटल तौर पर होगी। लेकिन अब सवाल ये है कि दो हज़ार चौबीस में ही लोकसभा की चुनाव है, तो मैं तो इस मंच के माध्यम से ना केवल प्रधानमंत्री जी से, भारतीय जनता पार्टी से और पूरे जो है सिस्टम से ये रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि माननीय प्रधानमंत्री जी को अभी से ये झंडा उठा लेना चाहिए कि जातिगत जनगणना अभी से एक सिस्टम है, उसके लिए एक कमीशन है, उसके लिए एक आयोग है, उसको ये एकदम से निर्देश दिए जाने चाहिए कि देश के अंदर जातिगत जनगणना तुरंत प्रभाव से शुरू होनी चाहिए। क्योंकि अब अब आप ये लगा लें, अभी बिहार में जो है जातिगत जनगणना हुई तो दे, देश को यह मालूम पड़ा कि कितने लोग वहां एस सी एस टी हैं और सबसे ज्यादा जो अत्याचार झेल रहे हैं, मेरे हिसाब से तो अत्याचार अत्याचार झेल रहे हैं और अपमान झेल रहे हैं ओबीसी समाज के लोग। बिहार में मालूम पड़ गया कि 60 परसेंट लोग जो हैं बिहार के ओबीसी से, और उधर तमिलनाडु में जो एम के स्टालिन साहब हैं वो भी लगातार इस बात को कह रहे हैं कि भाई मेरे यहाँ भी सेंसस होना चाहिए। तो सारे जितने भी जहां जहां भाजपा Bjp ड्रिवन सरकार नहीं है वो सभी राज्य इस बात को मान रहे हैं। तो मैं इस इस मंच से पूछना चाहता हूं, मैं सरकार से पूछना चाहता हूं कि जातिगत जनगणना करवाने में आपको क्या मतलब आपको क्या असुविधा है भाई? आप क्यों ये सच्चाई को छुपाना चाहते हैं? आपके पास हर चीज का डेटा है, आपको ये मालूम है कितनी हमारे पास नदियां हैं, <clears throat> कितने पहाड़ हैं, कितने झरने हैं, कितने गधे हैं, कितने घोड़े हैं, कितने कुत्ते हैं, कितने बिल्ली हैं। आपके पास जब इन सब का डेटा है तो क्यों ना जातियों का डेटा जो है एक्सपोज किया जाए। जाति का जनगणना इस देश के अंदर अति आवश्यक है। मैं इस मंच से कहना चाहूंगा, आज देश के अंदर आप नेशनल क्राइम ब्यूरो का आप रिकॉर्ड उठा के देख लें, आज इस देश के अंदर अनुसूचित जाति जनजाति के ऊपर जितना अत्याचार आज के देश समय में हो रहा है, पिछले कभी भी किन्हीं भी दशकों में कभी भी ऐसा नहीं हुआ है। आज इतना ज्यादा रेप के केसेस बढ़े हैं, मर्डर्स के केसेस बढ़े हैं, लैंड ग्रैबिंग के केसेस बढ़े हैं और एस सी एस टी के ऊपर जितने दलित एट्रोसिटी के केस हैं, अभी आप पिछले दस सालों की मैं बात करता हूं, दस सालों में बहुत ज्यादा बढ़े। देखिए, जब भी आप टेलीविजन खोलेंगे, टेलीविजन कुछ और कहता है, देश बहुत तरक्की कर रहा है, बहुत तरक्की कर रहा है। मैं आपको इस मंच के माध्यम से कहना चाहता हूं, आप बाहर चलते हुए दस गरीब लोगों को रोक करके पूछें कि भाई आप तुम्हारी रोटी कैसे चल रही है। इस देश में आप गरीब आदमी पचहत्तर रुपए किलो तो दूध खरीद रहा है, है तीस तीस रुपए किलो गेहूं खरीद रहा है, और जिन लोगों को पांच पांच किलो राशन दिया जा रहा है वो सब तो एक तरीके से जो ड्राई राशन लेने वाले लोग हैं वो तो एक तरीके से भिखारी बन गए। अब उनको यही लगा रहता है आपको सरकार हमें ड्राई राशन दे, अरे ड्राई राशन दे। ये ये आप आप ये देखिए, अंतरराष्ट्रीय जो स्तर पे जितने भी सर्वेज होते हैं उस सर्वेज के अंदर सर्वे जितने होते हैं उसके अंदर ये बार बार इस बात को बहुत हाईलाइट किया जाता है कि देश के अंदर बेरोजगारी बढ़ रही है। लेकिन हमारे जो मीडिया, जो प्राइम मीडिया जो हमें भारत सरकार के हैं और जितने भी हैं प्राइवेट सेक्टर के हैं, वो सब एक ही कहानी कहते हैं कि भारत बहुत तरक्की कर रहा है, भारत बहुत तरक्की कर रहा है। अगर तरक्की कर रहा है तो जो गरीब लोग हैं वो और गरीब कैसे होते जा रहे हैं, जो अमीर है वो बहुत अमीर कैसे होते जा रहे हैं। जो जो हमारी भारत सरकार के उपक्रम, जो भारत सरकार को हमेशा कमाई करके देते आए हैं, एल आई सी है और पेट्रोलियम्स हैं और हैंडलूम्स हैं, ये सब भारत सरकार के वो उपक्रम हैं जो हमेशा से भारत सरकार को कमाई करके देते आ रहे हैं। इन सबको जो है प्राइवेट हाथों में दे दिया गया। तो उससे किन का नुकसान हुआ? जो बेचारे आरक्षण की बाबा साहब ने छतरी जिनको बनाई थी, जिनके साथ सदियों से जो है जुल्म होता आया है, जिनके बाप दादाओं के साथ जुल्म होता आया है, उनको बैसाखी के तौर पे बाबा साहब ने एक आरक्षण का जो प्रावधान किया था, जो शिक्षा के क्षेत्र में और रोजगार के क्षेत्र में और राजनीति के क्षेत्र में उन बेचारों को मिलता था, वो सब खत्म होता जा रहा है। तो इसीलिए ये सरकार नहीं चाहती कि जातिगत जनगणना हो, वरना ये ना मालूम पड़ जाए कि देश के अंदर कि एग्जीक्यूटिव्स और आपके जुडिशरी, मीडिया और जितने भी चारों पिलर्स हैं डेमोक्रेसी के, उनके ऊपर किन लोगों का अधिकार है। अरे उनके ऊपर जो आठ से दस प्रतिशत लोग हैं जिनको स्वर्ण समाज के लोग किया जाता है, उन्हीं लोगों का अधिकार है। तिहत्तर परसेंट पैसा उन्हीं लोगों के पास है, जमीनें जो है साठ परसेंट उन्हीं लोगों के पास है, जितने भी बड़े बड़े उपक्रम है सभी उनके पास है। आप भारत में एक एग्जाम्पल ले ले, मॉल्स कितने और मॉल्स के मालिक कौन है? क्या आप समझते हैं कितने लोग यहाँ, आप आप खुद भी जर्नलिस्ट हैं, आप मेरे को बताएं कितने लोग दलित समाज के हैं जिन जिन लोगों के पास बड़े बड़े मॉल्स हैं, जो बड़े बड़े जो है बिजनेसमैन हैं, बिजनेस टाइकून्स हैं, कितने लोग? मैं मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आप लोग नहीं बता सकते, क्योंकि एक प्रतिशत भी दलित जो है बड़ी बड़ी इंडस्ट्री के मालिक नहीं है। भाई उन लोगों के साथ हमेशा ऐसा छुआछूत और अत्याचार हुआ है कि आप उनको, उन लोगों का देखें तो उनका मनोबल टूटा हुआ है। आप दस दस दलित लोगों को बैठा के उन, उनके साथ भी आप प्रेस वार्ता कीजिए। मैं कह रहा हूं वो अगर अगर वो थोड़ा सा खुलेंगे ना, रो रो के आपको सच्चाई बताएंगे। हमारे जो मीडिया है ये कभी सच्चाई बताती नहीं है। ये एक ही बात, जहां भी देखो आप, अब देखिए जैसे धर्म और राजनीति ही पर्सनल किसी का विषय है। कोई व्यक्ति चाहता है कि मैं पूजा करूं, लेकिन दूसरा चाहता है मैं पूजा ना करूं। हो सकता है वो भगवान बुद्ध को मानता हो, हो सकता है वो जैन धर्म को मानता हो, हो सकता है वो सिखिज्म को मानता हो। लेकिन आज इस आप जब भी चैनल आप खोलें, आप देखेंगे कि भाई राम मंदिर के बारे में चर्चा चल रही है और अलग अलग मंदिरों के ऊपर कॉरिडोर बनाए जा रहे हैं और हाईवेज को, जो अच्छे भले हाईवेज थे उनको और भी ज्यादा एक्सप्रेस हाईवे किया जा रहा है, जबकि उस पर चलने वाले को जेब से प्रति किलोमीटर लगभग तीन से चार रुपए देना पड़ रहा है। आप यहां से अगर लखनऊ जाएंगे तो चार सौ पिचासी रुपए तो आप आगरा देंगे, वहां से सात सौ अस्सी रुपए फिर आप लखनऊ देंगे, तो आप उसका किलोमीटर में कैलकुलेट कर रहे हैं तीन चार पर किलोमीटर। तो उसमें चलने वाले लोग कौन है? वो वही चार पहिया लोगों के मालिक लोग हैं जो पैसे वाले लोग हैं। लेकिन इन पैसे वालों के लिए ही क्या योजनाएं बनती हैं? तो इसलिए मैं बार बार इस पे मैं एम्फसाइज करता हूं, जोर देता हूं कि भारत सरकार को, प्रधानमंत्री जी को, भारतीय जनता पार्टी को और जितना भी सत्तारूढ़ी उनके अलायंस के जो दल हैं, सभी को इस, इस, इस सच्चाई को मानना चाहिए, जानना चाहिए। और भारत में जो जातिगत जनगणना है, जिससे मालूम पड़ जाए कि भैया कितने लोग जो है धर्म को, किस धर्म को मानते हैं। आज ये एक, एक बात देखें, जो हमारे मुस्लिम भाई हैं उनके ऊपर भी, अरे मुस्लिम जो है इस देश के जो है एक अभिन्न अंग है, उन्होंने भी भारत के हिंदुस्तान की जंग आजादी में बराबर का खून बहाया, लेकिन उनके टेलीविजन में आप देखें उनके खिलाफ भी हम ये देखते हैं कि थोड़ा वो वो लोग बेचारे खुल के बोल नहीं पाते हैं, जबकि वो भी हमारे बहन भाई हैं। इसी प्रकार आप आप जो देखें जो बौद्ध धर्म के जो मानने वाले हैं वो भी बेचारे खुल के नहीं बोल पाते हैं कि उनके खिलाफ कोई ऐसी कोई कार्रवाई ना हो जाए। ऐसा नहीं होना चाहिए। संविधान हमें सबको बराबर बताता है, इंडियन पेनल कोड हम सबको बराबर बताता है, कुदरत भी सबको बराबर बताती है, तो कहीं कोई ऐसा भेदभाव नहीं होना चाहिए। और उसके लिए सबसे बढ़िया जो टॉनिक है वो जातिगत जनगणना है। एक बार जातिगत जनगणना सही तरीके से हो जाएगी तो आप सबको, हम सबको ये मालूम पड़ जाएगा कि कौन कौन सी योजना हम और आपके लिए बनाई जानी चाहिए, कौन सी योजना है जिसको एस सी एस टी के लोगों के लिए बनाई जानी चाहिए, जिससे उनके जीवन में सुधार हो, उनको रोजगार मिले और वो शिक्षा के क्षेत्र में, रोजगार के क्षेत्र में और राजनीति के क्षेत्र में आगे बढ़ सके। तो मैं अपनी बातों को यहाँ विराम देता हूँ, लेकिन ये एम्फसाइज करता हूँ और इस मंच के माध्यम से जितने भी आ, हमारी संस्था के साथ अन्य संस्थाओं के जो रहनुमा यहाँ पर आए हुए हैं, और इस मंच के माध्यम से मैं न केवल सरकार से, प्रधानमंत्री जी से और जितने भी सत्तारूढ़ दल के अलायंस पार्टीज हैं उन सबसे मैं, जितने भी विपक्ष के जो दल हैं उनकी तरफ से ये एक रिक्वेस्ट करता हूं।